Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि हमने 11th standard के लिए साइंस स्ट्रीम का एक नया बैच ऑलरेडी लॉन्च किया हुआ है। तो जो भी बच्चा 10th standard से पास आउट हो चुका होगा और 11th standard में आ चुका होगा तो उनको ये वीडियो जरूर से देखने के लिए मिल रहा होगा। वैसे हमारे व्हाइट बोर्ड के वीडियोस भी प्रेजेंट है, आप वो भी जाके देख सकते हो, बायोलॉजी के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के एंड साथ में मैथ्स के, तो उसको भी प्यार दे सकते हो। लेकिन ये नया बैच हमने स्टार्ट किया है और खासकर डिजिटल बोर्ड पर हम पढ़ाते हैं। तो आपको बता दूं कि already 11th standard science stream के लिए मैथ्स वन का एक chapter angle and its measurement, इसको हमने कंप्लीट करा दिया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज चले जाइए। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे अपने चैनल JR Tutorials पे 11th standard के लिए बायोलॉजी का पहला चैप्टर। जी हां दोस्तों, नया बैच बायोलॉजी का पहला चैप्टर दोबारा से पढ़ाने जा रहा हूं, जिसका नाम है दोस्तों लिविंग वर्ल्ड। जी हां दोस्तों, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत टॉपिक है और बहुत ज्यादा मैं बोलता हूं खूबसूरत चैप्टर है लिविंग वर्ल्ड। आज पहला लेक्चर भले ही पढ़ रहे हैं तो इसका मैं थोड़ा सा कंसेप्ट आपको पढ़ाना चाहूंगा कि लिविंग वर्ल्ड मतलब क्या होता है। कभी आपने सोचा कि ये लिविंग वर्ल्ड, ये बहुत ही दिखने में छोटा नाम है, ये दिखने में बहुत ही ज्यादा छोटा नाम है लिविंग वर्ल्ड, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी दुनिया है। आप पूरे ब्रह्मांड की अगर बात करो तो हमारा पृथ्वी यानी अर्थ ही एक ऐसा प्लैनेट है जिसके ऊपर लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है as of now, as per the research जो हमारे डेट में अब तक अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि एलियन एग्जिस्ट नहीं करते होंगे, करते होंगे भाई, क्योंकि there are so many rumours, बहुत सारे अफवाहें फैली है ऐसी कि हो सकता है कि हमारी जो गैलेक्सी है इसमें जो हम हमारा जो सोलर सिस्टम है जिसमें हमारा पृथ्वी एक प्लैनेट है, हो सकता है ऐसे कई सारी गैलेक्सीज हो, हो सकता है ऐसे कई सारे सोलर सिस्टम हो और ऐसे कई सारे अर्थ जैसे प्लैनेट्स हो जिसमें एनिमल्स, प्लांट्स और एनिमल्स, ह्यूमन बींग्स जैसे लोग रहते हो, जिसको हम लोग एलियन बोलेंगे इन शॉर्ट। तो ऐसा होते होंगे, लेकिन अभी तक ऐसा प्रॉपर सबूत किसी ने मिला नहीं, नहीं तो अब तक पहुंच गए होते हम, ठीक है ना, अब तक पहुंच गए होते अगर पहुंचना पॉसिबल हो पाता तो, लेकिन अब तक ऐसा सबूत मिला नहीं। लेकिन इससे ये पता चला कि अब तक तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारा सिर्फ पृथ्वी ही एक ऐसा प्लैनेट है पूरे ब्रह्मांड में, पूरे वर्ल्ड में, पूरे सोलर सिस्टम में, पूरी गैलेक्सी में कि जिसमें लाइफ अवेलेबल है। एंड अगर लाइफ अवेलेबल है तो there are so many other other types of organisms also, ठीक है। अब जैसे कि आप जानते हो कि अगर आपने यार पहले से स्टैंडर्ड में पढ़ाई की है तो आप इतना तो समझ गए होंगे कि लिविंग थिंग्स मतलब क्या होता है। लिविंग थिंग्स जिसके अंदर जान है, जिसके अंदर मूवमेंट हो रही है, जिसके अंदर कुछ ना कुछ रिएक्शंस हो रहे हैं, जिसके अंदर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हो रही है, ठीक है, जिनके अंदर केमिकल रिएक्शंस हो रहा है, जो खा रहे हैं, पी रहे हैं, चल रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं, that is all the living things. ये सब है पता है आपको, that is animals, plants, micro organism, there are so many other types of living things जो है। लेकिन एक लिविंग थिंग में और एक नॉन लिविंग थिंग में एक बेसिक सा फर्क क्या है वो तो आप जानते हो कि लिविंग थिंग जो होते हैं दोस्तों वो क्या होते हैं, जिनके अंदर जीव प्रेजेंट है, जान प्रेजेंट है, they are made up of cells. For example human beings is a living thing, for example plants is also living thing. लेकिन एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स जिसको हम लोग बोलते हैं और प्लांट में दोनों है तो लिविंग थिंग, लेकिन दोनों में फर्क है कि प्लांट्स चलते नहीं है, एनिमल्स मूव कर सकते हैं, लोकेट कर सकते हैं, कहीं पे भी जा सकते हैं, लोकोमोशन होता है। लेकिन क्या दोनों अलग अलग है क्या? नहीं, दोनों ही लिविंग थिंग्स है। तो हो सकता है लिविंग थिंग्स के अंदर बहुत सारे डाइवर्सिटी हो, बहुत सारी चीजें हो जो हम लोग को पढ़ना आगे जाके, ठीक है ना, बहुत सारे अलग अलग चीजें हो, हो सकता है दोनों के कैरेक्टर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स भी अलग अलग हो। लेकिन एक नॉन लिविंग थिंग का मतलब होता है कि नॉन लिविंग थिंग के अंदर अंदर कोई मेटाबॉलिक एक्टिविटीज नहीं हो रही है। एक नॉन लिविंग थिंग जो है वो कभी आ, पानी नहीं पी सकता, वो कभी खाना नहीं खा सकता, उसके अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा है। मेटाबॉलिज्म यानी कि एक तरीके से अंदर एक रिएक्शन नहीं हो रहा है कि खाना खाया उससे एनर्जी मिल गई, ठीक है, तो वो नहीं हो रहा है। तो अगर वो सब चीज नहीं हो पा रहा है इन शॉर्ट, तो वो एक नॉन लिविंग थिंग है। तो हम बेसिक तौर पे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन आता है बेसिक तौर पे कि difference between living thing and non living thing, but 11th standard में आप आ चुके हो तो शायद नहीं पूछेगा, लेकिन ये चैप्टर में है कि लिविंग वर्ल्ड आपका मतलब समझना पड़ेगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज आप समझो कि हमारा जो लिविंग वर्ल्ड है ना, ये एक बहुत ही ज्यादा बहुत बड़ा वर्ल्ड है, ठीक है ना। हम बोलने के लिए बहुत सारी चीज बोलते हैं कि ये बहुत छोटा है, लेकिन ये एक्चुअल में क्या है, ये एक्चुअल में एक बहुत बड़ा वर्ल्ड है, ठीक है। अब यहां पे आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि लिविंग वर्ल्ड अगर बहुत बड़ा है तो यानी कि इसके अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, इसके अंदर जो प्लांट्स है, इसके अंदर जो एनिमल्स है, ये भी बहुत ही ज्यादा तादाद में प्रेजेंट होंगे। कभी सोचना है कि क्या पृथ्वी सिर्फ इंसानों के लिए है क्या? हम अलग अलग चीजें करते हैं, जब चाहे पोल्यूशन करते हैं, जब चाहे वो करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, लेकिन कभी सोचा है कि सिर्फ अर्थ के ऊपर ह्यूमन बींग्स ही रहते हैं क्या? नहीं यार, अर्थ के ऊपर there are so many other types of creatures and organisms which are present and they are living their own life, ठीक है। अब ये तो बात की बात हो गई, ठीक है ना, अलग अलग चीज की बात हो गई। लेकिन एक और चीज पढ़ना है, एक टॉपिक है हमारा जिसका नाम है दोस्तों बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ लाइफ, यानी कि जो जिंदगी होती है, लाइफ मतलब क्या, एक जिंदगी, उसका एक बेसिक रूल क्या है कि हम कैसे बोल सकते हैं कि अगर ये है तो वो जिंदगी जी रहा है, या फिर हम क्या बता सकते हैं कि ये इंसान है जिंदा है, या फिर ये क्रिएचर जिंदा है, हम क्यों बोल सकते हैं? कुछ तो ऐसा रूल रहेगा, कुछ तो वो चीज फॉलो कर रहा होगा, कुछ तो ऐसा एक बेसिक प्रिंसिपल होगा। हर एक चीज के पीछे एक प्रिंसिपल होता है। एसी वर्क कर रहा है, ठंडा कर रहा है, कूलिंग कर रहा है, मतलब उसके पीछे भी एक लॉजिक है, एक प्रिंसिपल है उसका, ठीक है ना। ये जो मार्कर है, ये अपना जो डिजिटल बोर्ड है उसके ऊपर लिख पा रहा है, कुछ तो ऐसा फंडा होगा ना इसके अंदर, तभी तो ये दिखने वाला कुछ है ही नहीं, इसमें कुछ इंक वगैरह कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी ये लिख पा रहा है, अलग अलग कलर से लिख पा रहा है। जैसे कि आप जानते हो कि इसके पास मेरे पास कलर कलरफुल ऑप्शन है, जो कलर चाहिए मैं चूज कर सकता हूं। तो कुछ तो ऐसा टेक्नोलॉजी रहेगा, कुछ तो बेसिक प्रिंसिपल रहेगा। तो सेम उसी प्रकार जिंदगी के लिए, लाइफ के लिए भी एक बेसिक प्रिंसिपल होता है। अब जैसे कि हम एक चीज समझते हैं बहुत अच्छी तरीके से, क्या समझते हैं दोस्तों, कि हमारा जन्म होता है जिंदगी जीने के लिए। We are born to survive. Every human beings, every living things on the world born and कब तक वो जिंदगी जीता है, जब तक उसकी मृत्यु यानी डेथ नहीं हो जाती। ऐसा कोई भी लिविंग थिंग नहीं होगा जो अजय है, अमर है। ऐसा हम लोग बोलते हैं ना, अमृत पी लिया अजय, वो सतयुग में होता था जो भगवान लोग रहते थे अकॉर्डिंग टू माइथोलॉजी, ठीक है, तो वो उसमें होता था। लेकिन आज के डेट में आप ऐसा इमेजिन कर लो कि ऐसा एक पेड़ है जो जिंदगी में कभी मरेगा ही नहीं, ऐसा एक इंसान है जिंदगी में कभी मरेगा नहीं, ऐसा कोई एनिमल है जिंदगी में नहीं मरेगा, ऐसा कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो जिंदगी में नहीं मरेगा, हो ही नहीं सकता। बट हम लोग फिर भी सर्वाइव करने की कोशिश करते हैं। हम इंसान पैदा होते हैं, बच्चे जब होते हैं तो हमें माँ बाप पालते हैं, बड़ा करते हैं, लायक बनाते हैं, कमाने के लिए ये करते हैं, पढ़ाते लिखाते हैं। लेकिन एक बार जब हम पैर पे आ जाते हैं तो हम जिंदगी जीते हैं अपने हिसाब से, हम सर्वाइव करते हैं, ठीक है ना, हम जिंदा रहते हैं। रोज सुबह उठते हैं और ये कोशिश करते हैं कि हम क्या करें और जिंदा रहें, यही हमारा मेन मकसद है ना। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का मेन मकसद क्या है दोस्तों, सर्वाइव करना। ये दिमाग में डाल लो।
हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक मेन मकसद होता है जिंदगी को जीना मरते दम तक। अब मौत कभी भी आ सकती है, यानी कि जो डेथ है वो कभी भी आ सकती है, ऐसा कुछ ये नहीं है, लेकिन जब तक नहीं आ रही है तब तक हमें रोज वही प्रोसेस को करना है, that is nothing but the survival. ठीक है, अब सर्वाइव करने के लिए हमें क्या चाहिए दोस्तों? एनर्जी चाहिए, क्योंकि यार अगर आप कोई भी चीज को देखो, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को देखो, अगर वो सर्वाइव करना चाहता है, जीना चाहता है, तो उसको एनर्जी चाहिए। अगर हमको कुछ करना है, जैसे कि आप देख सकते हो कि राहुल, राहुल सर आपके सामने खड़े हैं and they are making the video, he is making the video, video बना रहा हूं, लेकिन अगर मैंने दो दिन से खाना नहीं खाया तो क्या मैं आज इतनी ही एनर्जी के साथ मैं ये वीडियो बना पाता? नहीं बना पाता, ऑब्वियसली मैं इधर ही बेहोश हो जाता। ठीक है, इसका मतलब मुझे एनर्जी चाहिए, करेक्ट है। और एनर्जी कहां से मिलती है? वी नो that कि एनर्जी हमें मिलती है खाना खाने से। तो हम ह्यूमन बींग्स, हम एनिमल्स या फिर कोई भी दुनिया में लिविंग थिंग्स हो, वो खाना खाता है, फूड खाता है। अब आप बोलोगे सर प्लांट्स किधर खाना खाता है? अरे प्लांट्स भी तो खाना खाता है, धूप खाता है कि नहीं खाता है? धूप से खाता है ना, वो क्लोरोफिल पिगमेंट क्या होता है उसके अंदर एक रिएक्शन होता है, वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस पता है ना यार, उतना तो मुझे मत बोलो एक्सप्लेन करने के लिए, वो छठवीं सातवीं में पढ़ा था आपने, करेक्ट है। तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से वो खाना बनाता है, मतलब कहीं ना कहीं हर एक क्रिएचर दुनिया में जो है वो कहीं ना कहीं किसके ऊपर डिपेंडेंट है? फूड के ऊपर डिपेंडेंट है, ताकि उसको एनर्जी मिल जाए, और जैसे ही उसको एनर्जी मिलेगा तो उसके बॉडी में क्या हो जाएगा? मेटाबॉलिज्म आ जाएगा। क्या होता है metabolism? That is the process, अलग अलग प्रोसेस जो उसके शरीर में हो रहा है। जैसे मैं ह्यूमन बींग्स का एग्जांपल इसलिए देता हूं बार बार कि हम रिलेट कर पाते हैं, हम ह्यूमन बींग्स है ना, तो हमारे बॉडी में जो भी हार्ट जो है वो धड़क रहा है, किडनी फिल्ट्रेशन कर रहा है, जो भी पानी भी हम लोग पी रहे हैं, पेट हमारा जो स्टमक है वो डाइजेशन कर रहा है, इंटेस्टाइन जो है वो क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है, जो भी इंपॉर्टेंट इंटेस्टाइनल जूसेस है वो एब्जॉर्ब कर रहा है, हमारा ब्रेन क्या कर रहा है, सिग्नल भेज रहा है। तो ये जितने भी चीजें हो रही है दोस्तों, इसको क्या बोलूंगा मैं? मेटाबॉलिक एक्टिविटीज। इसको मैं क्या बोलूंगा? Metabolic activities. अब ये जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो हो रही है कहीं ना कहीं, जिसको हम मेटाबॉलिज्म बोलते हैं, इसके पीछे कौन जिम्मेदार है? इसके पीछे खाना जिम्मेदार है, फूड जिम्मेदार है, यानी एनर्जी जिम्मेदार है। तो अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो हमें एनर्जी नहीं मिलेगा, अगर हमें एनर्जी नहीं मिलेगा तो अंदर के जो वाइटल ऑर्गन्स जो काम कर रहे हैं, मेटाबॉलिज्म जो हो रहा है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो हो रहा है, वो होना बंद हो जाएंगे। और अगर वो बंद हो गए तो क्या होगा? हम सीधा ऊपर, कौन से ऊपर? सबसे ऊपर। ठीक है, समझ में आ गया? तो ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी है। अब मेटाबॉलिज्म में दो टाइप के होते हैं, एक होता है कैटाबॉलिज्म, दूसरा होता है एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म में क्या होता है, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ब्रेक करते हैं, that is the breaking of the molecules, that is known as a catabolism. And if making of the molecules, एक होता है ब्रेकिंग और होता है मेकिंग। अगर मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं तो उसको मैं बोलूंगा एनाबॉलिज्म। तो कैटाबॉलिज्म एंड, uh, एनाबॉलिज्म ये दोनों ही होता है हमारे शरीर में। जैसे हम लोग अगर ऑक्सीजन ले रहे हैं हमारे शरीर में, जब हम लोग ऑक्सीजन ले रहे हैं तो वो ब्लड में जाके मिक्स हो रहा है एंड जो न्यूट्रिएंट्स हम खा रहे हैं वो दोनों रिएक्ट कर रहे हैं किसके अंदर? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, इसीलिए इसको power house of the cell बोलते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या प्रोवाइड कर रहा है? एनर्जी बना रहा है। तो हमने ऑक्सीजन लिया तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ये एक तरीके से एनाबॉलिक प्रोसेस हो रहा है। लेकिन अगर हम कोई चीज रिलीज कर रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होकर चला गया तो that is the catabolic process. तो इस प्रकार से चीजें हो जाती है। ठीक है, अब एक और चीज, जैसे मैंने आपको बताया कि लिविंग थिंग एक अलग प्रोसेस है, इसमें मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होगी, कैटाबॉलिज्म एनाबॉलिज्म होगा, लेकिन ये नॉन लिविंग थिंग है ना, इसमें होगा क्या? मुझे एक बात बताओ कि नॉन लिविंग थिंग में क्या मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होगी, क्या कैटाबॉलिज्म एनाबॉलिज्म होगा? नॉन लिविंग थिंग, कभी एक पहाड़, एक पहाड़ क्या है, नॉन लिविंग थिंग है, भले ही वो अबायोटिक फैक्टर है, ठीक है, लेकिन मुझे एक बात बताओ कि क्या एक पहाड़ को कभी आपने बड़ा होते देखा है? क्या एक पहाड़ को आपने टूटते हुए देखा है? क्या आपको पहाड़ मूव करते हुए दिखा है, खाते हुए दिखा है? नहीं होगा ना, क्योंकि वो एक जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का है। तो वो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है दोस्तों, ये सब चीज वो करेगा, लेकिन एक नॉन लिविंग थिंग, चाहे वो पानी हो, चाहे वो हवा हो, चाहे वो पहाड़ क्यों ना हो, जमीन क्यों ना हो, वो नहीं करने वाला। दुनिया में जितने भी नॉन लिविंग थिंग मेरे सामने लैपटॉप पड़े, चेयर पड़े, ये नहीं मूव करेंगे अपने आप, ठीक है, तो वो उसका कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। अब एक चीज कि हमारा एक और प्रिंसिपल क्या है लाइफ का, कि हम पैदा होते, खाना खाते, सर्वाइव करते, ठीक है, लेकिन ये लाइफ में एक और सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है दोस्तों, जो कि होता है दोस्तों ग्रोथ। क्या होता है हमारे लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज? ग्रोथ होता है। इंसान बढ़ता है, प्लांट्स बढ़ता है, एनिमल्स का साइज बढ़ता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी शायद बढ़ते होंगे थोड़े बहुत, ठीक है ना, शायद मतलब बढ़ते ही है यार ऑब्वियसली, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि एवरी लिविंग थिंग्स जो हमारे पूरे वर्ल्ड में प्रेजेंट है, ठीक है, एवरी लिविंग थिंग जो पूरे वर्ल्ड में प्रेजेंट है उनमें ग्रोथ होता है। और कोई नॉन लिविंग थिंग ले लो उसमें ग्रोथ नहीं होगा। कभी आपने देखा है कि मेरा टीवी है बत्तीस इंच का, बड़ा होते छप्पन इंच बन गया, छप्पन इंच का सीना बन गया? नहीं बना ना यार, ठीक है। तो बेसिकली हम एक चीज क्या बोल सकते हैं कि ये ये हाथ मेरा जो छोटा था बचपन में ये बड़ा हो गया, लेकिन उसके कंपैरिजन में ये मार्कर वैसे का वैसे ही रहा। इसका मतलब लिविंग थिंग्स ग्रोथ कर पाएंगे, नॉन लिविंग थिंग्स ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। ये मैंने आपको बताने की कोशिश की है। और ये जो होता है ना, ये अनलिमिटेड भी नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि बचपन से ग्रो करते आए हो तो बुढ़ापे तक ग्रो ही करोगे, एक सर्टेन लिमिट होता है। ये जो ग्रोथ होती है ये अनलिमिटेड नहीं होती है, it is not unlimited, it is not unlimited. एक सर्टेन पॉइंट तक ग्रो होगा। जैसे हम ह्यूमन बींग्स लगभग अठारह बीस साल तक ग्रो करते हैं, उसके बाद ग्रो करना हमारा स्टॉप हो जाता है, हमारी हाइट नहीं बढ़ती है। आपने देखा है प्लांट्स एक पर्टिकुलर एज तक बढ़ते हैं, उसके बाद वो स्टॉप हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे हर एक का ग्रोथ एक फिक्स होता है और एक लाइफ स्पैन जो होती है उस इंसान की, उस क्रीचर की, उस लिविंग थिंग्स की, वो भी फिक्स होती है। एक इंसान एवरेज सत्तर साल अस्सी साल जीता है, एक प्लांट डिपेंड करता है कौन सा टाइप का प्लांट है वो उसके हिसाब से जीता है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म उतना जीता है, मच्छर की जिंदगी सिर्फ दो दिन की होती है, करेक्ट है। तो ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। हर एक का एक फिक्स लाइफ स्पैन है, ठीक है। और हमारी जिंदगी की अगर मैं बात करूं, और हमारी जिंदगी, पहली बात तो ये बोलते हैं ना, एक कहावत है कि कोई भी इंसान इमॉर्टल नहीं होता, मतलब एक ना एक दिन उसको जाना ही है, ठीक है। जब वो जाना है तो मतलब उसकी लाइफ खत्म हो रही है, लेकिन लाइफ रुकनी चाहिए क्या? लाइफ रुकनी नहीं चाहिए। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ एक ऐसा प्रोसेस होता है या फिर एक ऐसा प्रोसेस होना चाहिए जो उसको आगे लेके जाए। तो एक लाइफ में समझ लो मेरे फादर थे, ठीक है, अब मेरे फादर का तो एज एक रिस्ट्रिक्टेड है ना यार, कितना जिएंगे, सेवेंटी एटी नाइनटी, मैं तो मतलब मैं तो चाहता ही हूं कि ज्यादा जिए, लेकिन एक एज तक जिएंगे। उसके बाद उन्होंने मुझे जन्म दिया, मुझे मुझे जन्म दिया, मैं आया, अब मेरी भी शायद आगे जाके कुछ चीजें होगी, ग्रोथ होगा तो मैं भी आगे जन्म लूंगा, समझ में आ रहा है? तो मेरे भी आगे कोई आएगा, वो जन्म लेगा, उसके भी आगे कोई जन्म लेगा, तो कहीं ना कहीं हम ह्यूमन बींग्स का या फिर जितने भी लाइफ में क्रिएचर्स होते हैं लाइफ वाले, इनका जो लाइफ है ये कंटिन्यू होता रहता है, खुद का नहीं, लेकिन हम कंटिन्यू करवा सकते हैं बाय मींस ऑफ रिप्रोडक्शन। मतलब हम ह्यूमन बींग्स क्या करवा सकते हैं, हम हम लिविंग थिंग्स, माफ करना मैं ह्यूमन बींग बार बार बोल रहा हूं, लेकिन हम लिविंग थिंग्स जितने भी क्रीचर्स है दुनिया में, हम क्या कर सकते हैं, रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, यंग वन को पैदा कर सकते हैं, ठीक है, चाहे वो सेक्सुअली हो चाहे वो असेक्सुअल हो, वो सब चीज आपने टेंथ में भी पढ़ा हुआ है और आगे भी हम लोग पढ़ेंगे, चिंता नहीं करना है, ठीक है। अगर बॉडी हमारी मेटाबॉलिज्म को लॉस्ट कर देती है, जैसे कि हमारे शरीर में बहुत सारे फंक्शंस हो रहे हैं, डाइजेशन हो रहा है, एक्सक्रीशन हो रहा है, ठीक है ना, सब ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है, ठीक है ना, ये सब चीज अगर होना बंद हो जाए, मतलब मेटाबॉलिक एक्टिविटीज ही होना बंद हो जाए, मेटाबॉलिज्म बंद हो जाए, डाइजेशन वगैरह सब बंद हो जाए, तो क्या होगा, लॉस्ट हो जाएगा, मतलब जो भी लिविंग थिंग होगा वो डाई हो जाएगा। यानी कि अगर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज रुक जाती है तो वो खत्म, ठीक है। एंड जो लिविंग थिंग्स होते हैं, मैं आपको बता दूं कि लिविंग थिंग्स बहुत सारी चीजों के ऊपर रिएक्ट करते हैं और रिस्पॉन्ड करते हैं। लिविंग थिंग्स, मैं ह्यूमन बींग्स की बात नहीं कर रहा हूं, ह्यूमन बींग्स तो करते हैं, बात बात पे गुस्सा आ जाता है, लेकिन मैं बात कर रहा हूं लिविंग थिंग्स पे। लिविंग थिंग्स के अंदर एक ऐसा चीज होता है, हार्मोनल चीजों की वजह से वो बहुत सारी चीजों के ऊपर रिएक्ट करते हैं, रिस्पॉन्ड भी करते हैं। और यहां पे मैं हार्मोन्स को प्रेशराइज नहीं कर रहा हूं, हार्मोन को ज्यादा मैं फोकस नहीं कर रहा हूं, यहां पे मैं फोकस कर रहा हूं केमिकल, थर्मल और बायोलॉजिकल चेंजेस के ऊपर। यानी हमारे शरीर में केमिकल चेंजेस भी होता है, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें केमिकल चेंजेस हो रही है, बहुत सारी चीजें थर्मल हीट के हिसाब से, ठीक है ना, टेम्परेचर के हिसाब से चेंज हो रही है, और बहुत सारी बायोलॉजिकल चेंज हो रही है। देखा है ना, जब मैं छोटा था तो मेरी दाढ़ी नहीं थी, आज देखो कितनी अच्छी दाढ़ी आ जाती है, ठीक है। तो यानी कि मेरे शरीर में बायोलॉजिकल चेंजेस भी हो रही है, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें डेवलप होती है एक ह्यूमन बींग के शरीर में, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर एक प्लांट के शरीर में, बॉडी के अंदर। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों, वो सब आप सीखोगे बायोलॉजी के अंदर। ये पहली बार, पहला लेक्चर था इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए, तो शायद आप पहली बार ही देख रहे होंगे। कोई बच्चा दसवीं से जब ग्यारहवीं में पहली बार आता है तो उसको डर भी लगता है कि यार ये मैंने बायोलॉजी ले तो लिया, लेकिन क्या होगा, क्या मुझे पढ़ने जमेगा, क्या मुझे इंटरेस्ट आएगा। तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, आपके राहुल सर है, आपको बायोलॉजी इस प्रकार पढ़ाएंगे कि यार आपको मजा आ जाएगा और आप बोलोगे कि यार बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट मैंने आज तक नहीं पढ़ा, ट्रस्ट मी, बहुत इंटरेस्ट आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ये चीज। अब एक और चीज ये है कि हमें इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें पढ़नी है, डाइवर्सिटी पढ़ना है। डाइवर्सिटी क्या होता है, क्योंकि we know that कि there are so many types of people around here, there are so many types of living organism, there are so many types of plants, animals. तो डाइवर्सिटी हर जगह है। अभी जो डाइवर्सिटी है इसमें प्लांट्स भी है, एनिमल्स भी है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी है, और यही चीज को अगर हम स्टडी करेंगे, that is the study of diversity जो हम करते हैं, उसी चीज को कहा जाता है दोस्तों, क्या कहते हैं, इसी चीज को हम कहते हैं टैक्सोनॉमिकल एड। क्या कहते हैं दोस्तों, टैक्सोनॉमिकल एड। यानी that is the study of the diversity is called as the taxonomical aid. और ये टैक्सोनॉमिकल एड हमें पढ़ना है, और इसमें कई सारी चीजें आ जाती हैं, जैसे हर्बेरियम आ जाता है। अब क्या होता है पूछना मत आज के लेक्चर में, क्योंकि ये सब चीज मैं लेक्चर नंबर टू में पढ़ाऊंगा। हर्बेरियम क्या होता है, बोटानिकल गार्डन, ये तो शायद सुना होगा आपने, तो बोटानिकल गार्डन क्या होता है, म्यूजियम्स क्या होता है, ये तो आपने जानते ही होंगे, बायोडाइवर्सिटी पार्क क्या होता है, ठीक है ना। ऐसे कई सारी चीजें हैं जो हमें इस चैप्टर में साइमल्टेनियसली पढ़ना है, लेकिन आप लोग को उसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और हमारा जो अगला लेक्चर है दोस्तों, उसका थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, यानी आप लोग को इंतजार करना पड़ेगा हमारे लेक्चर नंबर टू का। तो फटाफट से वेट कर लेना, क्योंकि यार मैं कंटिन्यूस बनाऊंगा इस चैप्टर को और जल्दी जल्दी इस चैप्टर को कंप्लीट करूंगा, लेकिन उसके लिए आप लोग का प्यार, आप लोग का सपोर्ट और आप लोग का आशीर्वाद जरूरी है हमारे लिए, तभी हम लोग आगे काम कर पाएंगे अच्छे से मन लगा के, ठीक है। तो चलो इसी के साथ हमारा आज का ये लेक्चर नंबर वन है इस चैप्टर का, ये होता है समाप्त। Thank you so much for watching this video. और आज स्टॉप करूंगा, लेकिन लेक्चर नंबर टू फटाफट से लेकर आऊंगा। और बाकी मैथ्स वगैरह के तो कंटिन्यूस आ रहे हैं, बाकी कॉमर्स के अगर कोई बच्चे हैं तो अपने फ्रेंड्स को बता देना, कॉमर्स के वीडियोस भी कंटिन्यूस आ रहे हैं, तो प्लीज प्यार देना और अच्छे से रिस्पॉन्स देते रहना। तो आज के लिए इतना। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना। जितना शेयर करोगे हो सकता है बहुत सारे लोगों को नहीं पता चलेगा इस बारे में, तो प्लीज शेयर कर देना कि JR Tutorials पे इलेवंथ का डिजिटल बोर्ड के ऊपर वीडियोस आने शुरू हो गए हैं, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.